हालेलुया, परमेश्वर की महिमा हो। मरकुस रचित सुसमाचार का सारांश। मरकुस प्रेरित पतरस का आत्मिक पुत्र और सुसमाचार का लेखक मरकुस के नाम से ये पुस्तक जानी जाती है। उसका इब्रानी नाम यूहन्ना और लतीन नाम मार्कस है, यानी मरकुस। समय एवं स्थान। ईसा 55 से 65 के समय काल में रोम में यह पुस्तक लिखी जाने की संभावना है। लेखक यरूशलेम वासी मरियम का पुत्र था यूहन्ना मरकुस। यह बरनबास का चचेरा भाई और पतरस का आत्मिक पुत्र था। पौलुस और बरनबास की प्रथम प्रचार यात्रा में मरकुस उनके साथ गया, परंतु बीच में ही लौट आया। इस कारण पौलुस उसको दूसरी यात्रा पर नहीं ले गया। इस बात पर पौलुस और बरनबास के बीच विवाद हुआ और वह दोनों अलग हो गए। बरनबास मरकुस को लेकर साइप्रस चला गया। बाद में पौलुस और मरकुस के बीच मेल हो गया। पृष्ठभूमि और संदर्भ। मत्ती ने यदि यहूदी पाठकों के लिए लिखा है तो मरकुस ने रोम के लोगों के लिए लिखा है। अरामी शब्दों का अनुवाद देना, रोम के लोगों के अनुसार समय का पालन और यहूदी परंपराओं के बातों को छोड़ना, इन्हीं बातों से यह पुष्टि होती है कि अन्य जातियों के लिए लिख रहा है। यीशु ने क्या कहा से अधिक क्या किया पर मरकुस ध्यान देता है। विषय सार। परमेश्वर का दास मरकुस यीशु मसीह को चित्रित करता है। उसका देह धारण का अनुभव, देहधारी होने की सीमाएँ और परमेश्वर के पुत्र का देहधारी रूप में मनुष्य स्तर को अधिक महत्व देने वाली बातों को मरकुस प्रकट करता है। प्रमुख पद चैप्टर 10 वर्स 43 टू 45। यीशु मसीह परमेश्वर का दास। विषय विभाजन। पांच विभाजन मरकुस रचित सुसमाचार में है। पहला, दास का प्रकटीकरण, यानी दास की तैयारी, दास का बपतिस्मा, दास की परीक्षा, दास का लक्ष्य। दूसरा विभाजन, दास का विरोध का सामना, विरोध का आरंभ, दास का दृष्टांत, दास का चमत्कार, विरोध बढ़ना। तीसरा, दास के द्वारा शिक्षा। और चौथा, दास का तिरस्कार, यानी दास का भेद प्रकट करना, प्रार्थना की शिक्षा, अगुवों से विरोध, भविष्य के विषय में शिक्षा। पांचवी विभाजन, दास का जी उठना, यानी यीशु का जी उठना, यीशु का प्रकटीकरण, यीशु का स्वर्ग में जाना। यही मरकुस रचित सुसमाचार की सारांश है। परमेश्वर आप सबको आशीषित करें। आमीन।